Hello everyone, welcome to physical science pefi classes. Friends, यह मेरा एनसीईआरटी का दूसरा सीरीज चल रहा है, दूसरा यूनिट है और ओलंपिक वैल्यू एजुकेशन, जिसमें मैं आप लोगों को कुछ क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वन लाइनर ये बताऊंगा और साथ ही साथ ये पूरे यूनिट जो है मैं आज ख़त्म करूंगा आप लोगों का। होपफुली आप लोग सभी लोग जो है वीडियो देख रहे होंगे और वीडियो अगर पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख रहे हो जो मेरा सीरीज़ है वो एनसीईआरटी सीरीज़ चल रहा है। मैं एलेवेंथ एंड ट्वेल्थ एनसीईआरटी पूरी कवर कराऊंगा, जिससे कि आप लोगों का 80 में से 80 क्वेश्चन जो है इसी में से आने वाले, इससे बाहर कहीं नहीं जाने वाले हैं। मैं आप लोगों को एक तरीके से थॉरली जो है हाईलाइट कराऊंगा क्वेश्चन, क्या-क्या क्वेश्चन आ सकते हैं, किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। जैसे कि पूछा जा सकता है कि प्राचीन ओलंपिक का आखिरी खेल कौन सा था, इस तरीके से पूछा जा सकता है। डायवलस क्या होता है, डोलिकस क्या होता है, ये सब सारी जो है सारे क्वेश्चन जो है इसी में से आएंगे, ठीक है। और मैंने ज-, मेरा जहाँ तक परसेप्शन है कि हर एक यूनिट से चार क्वेश्चन जो है bpsc द्वारा जो है पूछा जाएगा। तो मैं ये नहीं चाहता हूँ कि इन चार क्वेश्चन में आप जो है एक भी क्वेश्चन जो है मिस कर दें या गलत कर दें, ठीक है। तो देखिए इसमें सब टॉपिक्स क्या क्या है, ओलंपिक बताऊंगा, पैरालंपिक्स बताऊंगा, स्पेशल ओलंपिक्स बताऊंगा, symbol, ideals, objectives, IOC, IOA और साथ ही साथ एंशिएंट ओलंपिक्स के बारे में इस बार बताऊंगा, ठीक है। बहुत सारे लोगों को डाउट होता है, ठीक है। और यह जो क्वेश्चन है ये not only for Bihar state, Bihar bpsc के लिए है, टीचर्स के लिए, बल्कि ये स्टेट इवन और मैं कह लूँ यूजीसी नेट से भी यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। और मैं यहाँ पे हाईलाइट भी कराऊंगा कि यूजीसी द्वारा जो कंडक्ट कराया जाता है जेआरएफ नेट का एग्ज़ाम, उसमें कौन से क्वेश्चन यहाँ से पूछे गए हैं जो कि बहुत सारे लोग जो है गलत करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एंशिएंट ओलंपिक गेम्स के बारे में क्या है। देखिए यह जो एंशिएंट ओलंपिक गेम है, मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करूंगा कि जब भी आप मेरे वीडियो को देख रहे हैं पेपर पेन लेकर जरूर बैठें, सो that जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हो उसके साथ साथ आप नोट करते चलिए। जो लास्ट टाइम में अगर आपको रिवीजन करना हो तो ए वन गो में ही आप पूरी जो है समरी जो है एक बार रिवाइंड कर सकें। तो यहाँ पर देख सकते हो in the honour of GS ये क्वेश्चन पूछा जाता है और स्टेट में अभी पूछा गया था सितंबर में जो एग्जाम हुआ था कि एंशिएंट ओलंपिक गेम जो है किसके ऑनर में खेला जाता था। तो जीएस जो है उनके एक गॉड एंड गॉडेसेस हैं ग्रीक रूलर के, जिनके, जिनके उपलक्ष्य में यह जो है ओलंपिक गेम जो है खेला जाता है, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन पूछा जाता है कब जो है फेस्टिवल एंड बिगन कब शुरू हुआ था, तो उसका डेट पूछ, बीसीई पूछता है, तो 776 बीसीई है, इसको याद कर लीजिएगा, रट्टा मार लीजिएगा। बीसीई मतलब होता है कि बिफोर क्राइस्ट ईरा, यानी कि जब क्रिश्चियन एरा जब स्टार्ट हुआ था उसके पहले से यह जो है उसके पहले वाला जो इस सन था उसको माना जाता है बिफोर क्राइस्ट एरा। तो 776 में जो है आपका एंशिएंट ओलंपिक गेम्स जो है ऑर्गेनाइज हुआ था। कहाँ पे हुआ था वो मैं बता दूं आपको, ओलंपिया। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ ओलंपिया। ओलंपिया क्या है फ्रेंड्स? ओलंपिया जो है ग्रीक में एक जगह का नाम है, ठीक है। ग्रीस जो है एथेंस है, वहाँ पे एक जगह का नाम है जहाँ पे सबसे फर्स्ट जो गेम खेला गया था वो फुट रेस था। फुट रेस मैं बता दूं आप लोगों को कैसा होता है। फुट रेस एक बहुत बेहतरीन अंदाज में खेला जाता है गेम, जो कि एंशिएंट ओलंपिक गेम में खेला जाता था। समथिंग कुछ ऐसा था, एक सेकेंड मैं बता रहा हूँ, खुलने दीजिए गूगल बाबा को। यस, आप देख सकते हो यहाँ पर इस तरीके से जो गेम खेला जाता था ना, एक पैर पे जो है कूद के जाना। देखिए एक पैर जो है ज़मीन पे रहेगा आपका, एक पैर जो होगा ज़मीन पे होगा और दूसरा पैर उठाकर जंप करते हुए आगे बढ़ना। एक तरीके से रेसिंग था ये, फुट रेसिंग, जिसको जो है फर्स्ट जो है, जो अगर पूछा जाता है क्वेश्चन कि प्राचीन ओलंपिक का जो पहला गेम जो था कौन सा था, तो आपको पता होना चाहिए फुट रेसिंग। उसमें बहुत सारे ऑप्शन दे देगा, बोल देगा बॉक्सिंग है, रेसलिंग है, या फिर पैंक्राशन है, या फिर पूछ लेगा पेंटाथलन है, या फिर पूछ लेगा टेथ्रिपन है, या फिर हॉर्स रेसिंग है। तो आपको पता होना चाहिए foot racing was the first game which was organise in the first ancient Olympic games. ठीक है, तो इस तरीके से आप इसको क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। तो यहाँ से ये था क्वेश्चन फ्रेंड्स, आप हाईलाइट करते चलिएगा। इस क्वेश्चन को मैंने हाईलाइट किया, ठीक है, ओलंपिया में और फुट रेसिंग था। लेटर ऑन जो है ये जो गेम खेले गए, चैरियट रेसिंग था, कॉम्बैट स्पोर्ट्स था, बॉक्सिंग था, ग्रैंड रेसलिंग था, इस तरीके से बहुत सारे जो है गेम जो खेले गए। ठीक है, आगे चलते हैं। इसमें और क्या इंपॉर्टेंट मैं आप लोगों को बता दूँ कि यह जो है, देखिए जो ओलंपिक जो गेम पड़ा है, जो ग्रीक जो एंशिएंट ओलंपिक जो नाम पड़ा है, एक, एक तरीके से ग्रीक माउंट में एक माउंट है ओलंपस, उसके नाम पे पड़ा है, जो कि हाईएस्ट माउंटेन पीक है ग्रीस, ग्रीक, ग्रीस में। ठीक है, तो इसलिए इसका नाम पड़ा है। तो आप लोग एक तरीके से ऑनलाइन याद कर लीजिए कि इसके नाम पे पड़ा है। तो हाईएस्ट माउंटेन पीक जो है, एक माउंटेन, एक पर्वत है, उसकी पीक है, चोटी है, उस ओलंपस जो नाम है उसके नाम पे यह जो गेम, गेम का नाम पड़ा हुआ है ओलंपिक। ठीक है, और तो और एक चीज़ है, यहाँ पर एक क्वेश्चन आ सकता है कि फर्स्ट इवेंट क्या था, फुट रेस हुआ था, फर्स्ट फुट रेस था, कब हुआ था, सेवन सेवेंटी सिक्स बी में स्टार्ट हुआ था। और एक, एक चीज़ याद कर लीजिए यहाँ पर, बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर ओपन एयर ट्रैक जो है उसका नाम क्या था, हिप्पोड्रोम। जो हॉर्स, हॉर्स रेसिंग जो नहीं, घुड़सवारी जो करते थे लोग, वो जो घुड़सवारी करते थे, जो घुड़सवारियों का जो रेस होता था, जो हॉर्स रेसिंग बोलते हैं, वो एक ओपन एयर ट्रैक में, एक ओपन एयर ट्रैक में जो है दौड़ा जाता था। ठीक है, इस तरीके से ट्रैक बना होता था जो कि हॉर्स रेसिंग के लिए होता था, ओपन था, कहीं भी बिल्डिंग नहीं थी। उसका क्या नाम था, पूछ सकता है कि an open air track for horse racing is known as. एक हॉर्स रेसिंग का ओपन एयर ट्रैक जो था, खुला वातावरण वाला एक ट्रैक बना हुआ था, उस racing, horse racing open track का नाम क्या था, तो आपको पता होना चाहिए हिप्पोड्रोम था। याद कर लीजिए, इसका हिंदी कोई नहीं मिलेगा आपको, हिप्पोड्रोम, हिप्पोड्रोम को हिप्पोड्रोम ही लिखेंगे आप लोग। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से जरूर आएगा क्वेश्चन, कुछ ना कुछ क्वेश्चन। एंशिएंट ओलंपिक से क्वेश्चन आना ही आना है, ठीक है। और एंशिएंट ओलंपिक से जो क्वेश्चन आएगा वो इसी में से आएगा, कहीं और बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है आपको।
तो एक चीज़ ये हो गया। अब एक चीज़ ये भी याद रख लीजिए, बस ऐसे याद कर लीजिए कि वहाँ पर जो है ना फीमेल जो सिटीजन थी उनको जो है इस ओलंपिक जो एंशिएंट ओलंपिक गेम्स में पार्टिसिपेशन का कोई भी जगह जो नहीं दिया गया था। और, और तो और न तो उनके दर्शक दीर्घा थे फीमेल कैंडिडेट्स, न तो कोई पार्टिसिपेंट्स था जो कि फीमेल हो। केवल और केवल जो है मेल सुपीरियरिटी थी वहाँ पर और मेल डोमिनेशन था, और वही लोग पार्टिसिपेट कर सकते थे, वही लोग चीयर अप कर सकते थे, वही ले वही लोग जो है स्पेक्टेटर्स बन सकते थे। तीसरा जो है दूसरा कोई जेंडर यहाँ पर शामिल नहीं था। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आ सकता है, कभी-कभी स्टेटमेंट्स में पूछ सकता है। और bpsc का एक तरीके से एक बहुत, बहुत बड़ा जो है एक जो क्वेश्चन पैटर्न है पूछने का जो तरीका है वो स्टेटमेंट वाले फॉर्म में भी क्वेश्चन जो है बहुत सारे करता है। तो आपको पत-, पूछ देगा कि एंशिएंट ओलंपिक में महिलाओं का पार्टिसिपेशन था या फीमेल जो है अलाउड थी, या फिर फीमेल लिख देगा कि फीमेल जो है दर्शक थी। ठीक है, वहाँ पर जो है देखने वाले जो थे अटेंडेंस यानी विटनेस जो गेम के करते थे वो फीमेल थी। तो यहाँ पर दोनों जो कथन जो है स्टेटमेंट जो है गलत होगा। तो इस तरीके से क्वेश्चन जो है bpsc जो है पूछता भी है, जो कि मैं आगे कराऊंगा भी आप लोगों को टाइम रहा तो। बट मेरा ये मोटो है कि आप लोगों का 20 दिन की सीरीज़, बीस, बीस यूनिट है और 20 दिन की सीरीज़ में मैं पूरा कंप्लीट करा दूं, या फिर इसको मैं और कम करूंगा तो 15 दिन में मैक्सिमम मैं आप लोगों को कम, कवर करा दूंगा। टारगेट ये रहेगा कि आप लोगों का फुल नवंबर एंड तक मैं पूरा यूनिट जो है कवर कराऊंगा। बट यहाँ पर थोड़ा थॉरली इसलिए पढ़ा रहा हूँ सो that मान लीजिए कोई भी अदर बैकग्राउंड का यहाँ पर एग्ज़ाम दे रहा हो तो उसको भी थोड़ा सा फ़ायदा हो सके। ठीक है, द गेम्स वेयर, इसको आप, आप समझ गए। और यहाँ पर एक एक्सेप्शन है, मैंने अभी बताया ना फीमेल कैंडिडेट जो थे उनको अलाउड नहीं था, कोई पार्टिसिपेंट्स नहीं थे, अलाउड नहीं था। और बट यहाँ पर जो था, यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक लूप होल था। लूप होल मतलब एक तरीके से समझ लीजिए कमियाँ थी यहाँ पर कि चैरियट जो ओनर थे, यानी चैरियट ओनर जो, जो घुड़सवारी नहीं करते थे, यानी कि चलाते घुड़सवारी यानी कि घोड़ा को दौड़ाते नहीं थे, लेकिन ऑनर थे उसके जो एक तरीके से आ, मालिक थे, वो एक can be any one, इधर मेल और फीमेल, यानी कि वो कुछ भी हो सकते थे, यानी मेल भी हो सकते थे ऑनर उसके मालिक, या फिर फीमेल हो सकते थे मालिक। बट जो पार्टिसिपेशन होगा that will be conducted only by the male, male. ठीक है, तो इस तरीके से आपको पता होना चाहिए लूप होल था। तो ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि जो फर्स्ट इसका लूप होल का जो एडवांटेज लिया था किसने लिया था, तो यहाँ पर नाम है देखिए किनिस्का नाम है, डॉटर ऑफ स्पार्टन किंग है। स्पार्टन किंग की जो डॉटर है, पुत्री है किनिस्का, ये नाम पूछ सकता है, किनिस्का नाम याद कर लीजिए, लिख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। और इस लूप होल का, इस लूप होल का इन्होंने फ़ायदा उठाया और एडवांटेज लेकर और विक्ट्री इन्होंने किया था। कब किया था ये क्वेश्चन पूछ सकता है, ऐसे भी घुमा के पूछ सकता है कि किनिस्का जो डॉटर ऑफ स्पार्टन किंग थी, जो हॉर्स चैरियट का मतलब हिस्सा नहीं थी, लेकिन एज ए ऑनर उन्होंने कब जो है विनिंग विन मतलब विक्ट्री क्लेम किया था? तो आपको पता होना चाहिए सन जो है 396 BC and 392 BC, दो बार इन्होंने जो है विक्ट्री हासिल किया था। ठीक है, एक तरीके से अपवाद है यहाँ पर, एक्सेप्शन है। तो ये हो गया फ्रेंड्स, और आगे बढ़ते हैं। और एक चीज़ और है, देखिए यहाँ पर अभी ओलंपिक में क्या है कि बहुत सारे नेशंस जो है पार्टिसिपेट करते हैं, बट एंशिएंट ओलंपिक्स में ओनली मेल थे और क्या था, विद इन ग्रीस था, यानी कि ग्रीस के ही लोग केवल पार्टिसिपेट कर सकते हैं, बाहरी दुनिया से लोग नहीं आएँगे। बाकी जो यूरोपियन कंट्रीज थे उनके, उनको अलाउड नहीं था, केवल ग्रीस के लोग ही इसमें पार्टिसिपेट करते थे। तो यहाँ पर देखिए पार्टिसिपेशन की अगर बात कर लें तो केवल मेल थे और केवल ग्रीस के ही लोग जो है इसमें पार्टिसिपेट जो है करते थे। एक इम्पॉर्टेंट स्टेटमेंट यहाँ पर भी बन के आ सकता है कि जो एंशिएंट ओलंपिक गेम्स था which which was participated only by female or male, हाँ, it will be conducted within the Greece, it it was allowed for the Greece people only. तो इस तरीके से स्टेटमेंट question पूछ सकता है, पूछ सकता है इस तरीके से, तो उसमें स्टेटमेंट कौन सा सही है कौन सा गलत है, इस तरीके से question जरूर एक पूछेगा और इस तरीके के question आपको देखने को मिलेंगे। और आप भूल जाइएगा bpsc जो है स्ट्रेट फॉरवर्ड वाले question नहीं पूछेगा, इसमें स्टेटमेंट पूछेगा, मैचिंग question पूछेंगे, किससे इससे मिलान करो या क्या गलत है क्या सही है, इस तरीके से question पूछेगा। ठीक है, तो एग्ज़ाम में आप लोग एकदम, मैं सोच रहा हूँ कि हर एक लेवल पे आप लोगों को यहाँ पर अभ्यस्त करा दूँ, यूज टू करा दूँ, सो that आप कोई सा भी question हो आप इजीली जो है टैकल कर पाएँ। ठीक है, तो लूप होल मैंने बता दिया, चैरियट ओनर जो थे जो कि not rider होने चाहिए, can be any one इधर मेल और फीमेल, ये था एक्सेप्शन था किनिस्का का, याद कर लीजिए, नाम याद कर लीजिए, किनिस्का ये पूछा जाता है, और डॉटर ऑफ स्पार्टन थी और इन्होंने इसका फ़ायदा उठाया और 396 बीसी में विनर हो गई। और यह जो गेम खेला जाता था फ्रेंड्स हर एक चार साल पे, जो कि आज का जो मॉडर्न ओलंपिक गेम है इसी बेस पर आधारित है, जो कि चार साल पे हर बार जो है इसको खेला जाता था। ठीक है, और इन्हीं गैप को, जो ये चार साल का जो गैप है, इन्हीं गैप को यानी कि एक बार जो हुआ फिर दूसरा जो ओलंपिक होगा, दूसरा वो चार साल के बाद होगा, फोर इयर्स के बाद होगा, और इन्हीं के बीच का जो दूरी था, जो इन्हीं को गैप को क्या कहते थे, ओलंपियाड कहते थे। इसको भी याद कर लीजिएगा आप लोग, पूछते हैं ना ओलंपियाड क्या होता है, तो ओलंपियाड मतलब दो ओलंपिक खेलों के बीच का जो गैप होता है उसे ओलंपियाड कहते हैं। ठीक है, एक question और भी आता है, देख सकते हो आप लोग यहाँ पर कि स्टेडियन पूछता है। ठीक है, स्टेडियन पूछता है, स्टेडियन क्या होता था, तो स्टेडियन देखिए फ्रेंड्स एक फुल लेंथ होता था, एक one length of stadium track. जैसे कि देख लीजिए कि जो जो आप लोगों का ये जो मैंने बताया आप लोगों को कि फुट रेसिंग जो होता था एक तरीके से ट्रैक में होता था। तो ये ट्रैक जो था, एक फुल लेंथ जो स्टे, स्टेडियम का जो ट्रैक था, इसे ही स्टेडियम बोलते थे। आज का जो है 400 मीटर ट्रैक होता है या फिर 200 मीटर ट्रैक होता है। जहाँ पे दूरी जगह कम है वहाँ 200 मीटर का ट्रैक होता है, जहाँ पर फुल लेंथ है वहाँ 400 मीटर का ट्रैक होता है। बट यहाँ पर जो एंशिएंट ओलंपिक में जो जो वन लेंथ जो ट्रैक था स्टेडियम का, यह कितना था, इसी को स्टेडियम बोलते थे, ठीक है, स्टेडियन। देखिए स्पेलिंग यहाँ पर लिखा हुआ है S T A D I O N, Hindi में भी इसको स्टेडियन ही कहेंगे, स्टेडियन ही लिखना आप लोग। और तो और इसका लेंथ पूछ सकता है, या फिर क्वेश्चन एक पूछ सकता है कि जो one length of stadium track is known as, यानी वन एक लेंथ जो है, एक लंबाई जो स्टेडियम ट्रैक का कितना होता है, तो आपको पता होना चाहिए स्टेडियन होता है, उसे स्टेडियम कहते हैं। और कितना लंबा होना चाहिए, तो यह जो है सिक्स हंड्रेड एंशिएंट फीट, यानी कि 600 जो फीट है, या फिर 192 मीटर इसकी जो है पूरी जो है एक सर्कल जो है स्टेडियम का, ये पूरा जो है one length of stadium track होता था, जिसकी जो अगर बात कर लें लेंथ की तो 600 फीट था, ठीक है। इसको याद कर लीजिए 600 फीट या 192 मीटर। ये बहुत ये वन लाइनर में question पूछे जा सकते थे। और तो और इसमें देखिए एक चीज़ और था, यहाँ पे प्रोविज़न क्या था कि जो प्रिलिमिनरी जो हीट्स होती थी, आज भी होता है 100 मीटर में, तो 400 मीटर में, या फिर 800 मीटर लगा लीजिए, 1500 मीटर लगा लीजिए, जितने भी होते हैं इसमें प्रिलिमिनरी हीट्स होते हैं। जो हीट्स में जो क्वालिफाई करते हैं वही लोग जो है फाइनल में पार्टिसिपेट करते हैं। तो एंशिएंट ओलंपिक्स जो होता था उसमें भी प्रिलिमिनरी हीट्स होते थे और उनके जो विनर्स होते थे they only participated in into the finals, और जो हीट्स के जो विनर होते थे they they will only going into the finals race. तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, एक तरीके से यह भी इम्पॉर्टेंट है। और सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट यहाँ पर आप देख सकते हो कि यह जो था एंशिएंट ओलंपिक जो गेम था, जैसे फुट रेसिंग हो गया और हॉर्स रेसिंग हो गया, यह सब कितने दिनों तक खेला जाता था, तो आपको पता होना चाहिए यह केवल एक दिन का ही गेम था। जो आजकल जो हो रहे हैं 16 डेज़ के ओलंपिक हो रहे हैं, मॉडर्न ओलंपिक, बट उस टाइम पे केवल पहले जो है एक दिन का केवल गेम होता था, ठीक है। तो इनिशियली जो है वन डे का गेम था, कब से कब से कब तक, यानी 776 बीसी से लेकर 684 बीसी तक कितना था, एक दिन का गेम था, ठीक है, 684। तो 684 से कितना, यानी कि लगभग लगभग अगर बात कर लें तो ये जो है लगभग अगर बात कर लें तो लगभग यहाँ पर देख सकते हो आप लोग पचास साल बाद आपको देखने को मिलेगा कि तीन दिन का हो गया। तो क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है कि इनिशियली जो एंशिएंट ओलंपिक गेम था वह कितने दिनों में तक खेला जाता था। तो आपको पता होना चाहिए कि एक दिन तक कब स्टार्ट हुआ था, 776 बीसी से स्टार्ट हुआ था, और कब तीन दिन का हो गया, तीन दिन में कंप्लीट हो गया जब पार्टिसिपेट पार्टिसिपेशन बढ़ा, नंबर ऑफ इवेंट्स बढ़े, तो इनका जो है जो नंबर ऑफ डेज भी बढ़ गया थ्री डेज़ का। और कब स्टार्ट हुआ था, 684 बीसी। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट कभी-कभी मैचिंग में क्वेश्चन जो है इस तरीके से मैचिंग में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। तो इस ये याद कर लीजिएगा आप लोग, ये हो गया। और तो और आ, जो इनिशियल जो मैंने बताया आप लोगों को थ्री वन डेज था, फिर थ्री डेज हुआ यानी कि seven hundred seventy six B C तक, जैसे जो है वन डेज था 684 बीसी से तक थ्री थ्री डेज का हो गया। और फिफ्थ सेंचुरी यानी कि फिफ्थ यानी पांचवा जो साल, जो पाँच जो पाँच साल यानी कि बीसी बीसी यानी कि बिफोर क्राइस्ट एरिया यानी कि जस्ट इसके नज़दीक वाला जो फाइव बीसी था यहाँ पर फाइव डेज़ का हो गया। तो आपको इस तरीके से याद करना, पहले एक दिन था, फिर तीन दिन था, फिर पाँच दिन था। एक में दो जोड़ोगे तो तीन आ गया, तीन में दो जोड़ोगे तो पाँच आ गया। तो इस तरीके से आपको याद कर लेना है पूरा सर्कल कि पहले एक दिन का था, फिर तीन दिन का था, फिर एक, एक दिन में दो दिन जोड़ोगे तीन दिन, तीन में दो जोड़ोगे तो पाँच दिन। तो टोटल जो अगर एरा की बात कर लें तो पहले एक दिन, फिर तीन दिन, फिर पाँच दिन था। पाँच दिन वाला बहुत ईजिली याद कर सकते हो आप लोग, फाइव बी सी ई में था। थ्री डेज वाला six eighty four B C में था, और फर्स्ट एक दिन वाला क्या था, seven hundred seventy six B C में था। इस तरीके से आप लोग इसको रट जाइएगा, ठीक है। और तो और एक चीज़ मैं बता दूं आप लोगों को, जो प्रिलिमिनरी हिट होता था वही प्रवेश करता था, जो कि मैंने बताया, और इसका जो है आ, ये स्टेटमेंट में क्वेश्चन जो है पूछा जाएगा, ठीक है। अब क्या कर लें, जो यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ओलंपिक गेम्स इंक्लूडेड डायलुअस है, फिर डोलिकोस है, फिर रेसलिंग, फिर सबसे पहला जो ओलंपिक में जो गेम था मैंने बताया आप लोगों को फुट रेसिंग था। फिर उसके बाद देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, डायलुअस, डायालुअस, डायलोस क्या होता है, डाया, डाया मतलब दो होता है, ठीक है, जो दो होता है तो इसका क्वेश्चन पूछ सकता है, the two stadium length foot race is known as. दो स्टेडियम जो लेंथ था फुट रेस का उसको क्या कहते थे, डायलोस कहते थे। एक स्टेडियम फुट, फुट रेस जो लेंथ होता था उसे क्या कहते थे, स्टेडियन कहते थे। स्टेडियन एंड डायोलस को याद कर लीजिए, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। डाया है तो डाया मतलब दो याद कर लीजिएगा। एक स्टेडियन, स्टेडियन का लेंथ कितना होता था, क्या मैंने बताया था आपको, 600 फीट या फिर, या फिर 192 मीटर बताया था ना, इसको याद कर लीजिएगा, ये वन स्टेडियन लेंथ है, ठीक है, 192 मीटर या फिर 600 फीट। ये क्वेश्चन जरूर आएगा, मैं दे बता दे रहा हूँ आप लोगों को, इसमें से चार क्वेश्चन आने ही आने हैं, ठीक है।
तो यहाँ पर देख लीजिए, और तो और यहाँ पर डोलिकॉस है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट लॉन्गर फुट रेसेज है seven to twenty stadium length का। यहाँ पर देखिए जो डोलिकॉस है, डाया मतलब दो है, दो स्टेडियम लेंथ है, और यहाँ पर डोलिकॉस में seven to twenty stadium length है। इस, इस तरीके से आप लोग याद कर लीजिएगा। question पूछा जा सकता है कि रेसलिंग को कब ऐड किया गया था, तो सेवन हंड्रेड एट बी सी में जो रेसलिंग को ऐड किया गया था, ठीक है। अब मैं एक क्वेश्चन आप लोगों से पूछता हूँ, जवाब दीजिएगा कि इनमें से एंशिएंट ओलंपिक गेम में कितने दिन का खेल नहीं खेला जाता था? कौन सा कितने दिन तक का गेम खेला नहीं जाता था एंशिएंट ओलंपिक गेम्स में? पहला ऑप्शन है थ्री, दूसरा ऑप्शन है फोर, तीसरा ऑप्शन है वन, चौथा ऑप्शन है यहाँ पर फाइव। तो इसमें से कितने दिन का नहीं खेला जाता था? तो फोर दिन का नहीं खेला जाता था, ठीक है। तो ऑप्शन हो जाएगा चार, क्योंकि एक दिन का भी खेला जाता था, एक दिन का कब से कब तक? Seven seventy six B C से, और तीन दिन का six eighty four B C से, फाइव का फाइव सेंचुरी बी सी से, ठीक है। ये बहुत ईजी है क्वेश्चन, इसी तरीके से पूछा जा सकता है। डायल डायलस का मैंने बता दिया, दो स्टेडियम लेंथ है। डॉलिकॉस जो है लॉन्गर फुट रेस था, जो कि सेवन सेवन से ट्वेंटी स्टेडियम लेंथ था, इसको याद कर लीजिए। और एक क्वेश्चन ये आता है फ्रेंड्स, क्रमानुसार अरेंज करने के लिए, ये जो है ना द ओलंपिक गेम्स इंक्लूडेड, सबसे पहले कौन सा गेम था, फिर उसके बाद कौन सा गेम था। तो सबसे पहला जो गेम मैंने बता ही दिया था आपको कि फुट रेस था। फुट रेस के बाद मैंने आपको बताया था हॉर्स रेसिंग था, हॉर्स रेसिंग के बाद आपका गेम था रेसलिंग था, ठीक है, रेसलिंग था, फिर पेंटाथलन था, फिर बॉक्सिंग था। ये चार पांच क्रम जो है याद कर लीजिए। पहला फुट रेसिंग लिख लीजिए, पहला फुट रेसिंग, दूसरा हॉर्स रेसिंग, तीसरा रेसलिंग, चौथा पेंटाथलन, पांचवा बॉक्सिंग, ये याद कर लीजिएगा। पांचवा एक एक चीज़ और याद कर लीजिए मेरी तरफ से कि टेथ्रिपन क्या होता है। टेथ्रिपन, अगर टेथ्रिपन को तोड़ोगे ना तो टेथरी हो, टेथर हो गया, और इप्पन, इप्पन देखा होगा आपने, जो घुड़सवारी जो पोल वाला जो गेम खेलते हैं, जो हॉर्स हॉर्स पोलो खेलते हैं गेम, उसे इप्पन कहते हैं ना। तो इस तरीके से यहाँ पर आपको इस तरीके से अगर तोड़ दोगे तो आपको पता होगा कि जब चार हॉर्स जो रेसी, जब जो क्या बोलते हैं कि जब चार घोड़ों का एक रथ बनाकर रेसिंग किया जाता था, उसे क्या बोलते हैं, फोर हॉर्स रेसिंग चैरियट बोलते थे, ठीक है। तो उसको क्या बोलते थे, टेथ्रिप्पन बोलते थे। टेथ्रिप्पन में नंबर ऑफ हॉर्स की संख्या पूछ सकता है कि कितने हॉर्स थे, तो टोटल नंबर ऑफ हॉर्स जो थे चार थे। और, और पूछा जा सकता है किस खेल से संबंधित है टेथ्रिप्पन, तो इप्पन से आप याद कर लो कि हॉर्स, हॉर्स पोलो जो था, यानी कि घुड़सवारी वाला गेम था, तो यानी हॉर्स रेसिंग हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से आपको मैंने बताया, थोड़ा थोड़ा न्यूमोनिक का भी यूज़ कर रहा हूँ सो that आपको याद रहे। दूसरा देखिए यहाँ पर केलिस, ये केलिस भी क्या है, केलिस भी एक तरीके हॉर्स रेसिंग है। आपको याद कैसे करना है, केलिस, केलिस में यस है लास्ट में, तो यहाँ पर सिक्स याद कर लीजिए। तो यहाँ पर कितने घोड़े दौड़ेंगे, छः, ठीक है। तो सिक्स सर्किट जो होगा घोड़ों का, ठीक है, सॉरी यहाँ पर सिक्स सर्किट होगा कि सिक्स सर्किट कितना होगा, यानी कि सिक्स स्टेडियम लेंथ का जो है सर्किट होगा यहाँ पर। क्लियर है। अब एक और याद कर लीजिए पेंक्रासन। पेंक्रासन बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। यह क्या है पेंक्रासन, मैक्सिमम क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है नेट में, यूजीसी नेट में भी पूछा गया है कई बार कि पेंक्रासन में कौन-कौन से गेम शामिल थे। तो pankration is a combination of boxing and wrestling, इसको याद कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और यह, यह क्वेश्चन जो है मुझे याद है कि जब मैं हिमाचल प्रदेश सेट दिया था, जब मैं टॉप किया था, उसमें भी यह क्वेश्चन जो है पूछा गया था, ठीक है, पेंक्रासन के बारे में। तो pankration is a combination of boxing and wrestling game, और कब ऐड किया गया था, सिक्स हंड्रेड फोर्टी एट में, ठीक है। और यहाँ पर देखिए हॉप्लिटोड्रोम्स इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट इतना इंपॉर्टेंट है कि जितना आप इमेजिन नहीं कर सकते हो। हॉप्लिटोड्रोम्स ये जो है पूछा जा सकता है क्वेश्चन। हॉप्लिटोड्रोम्स जो है ये लास्ट इवेंट था, कब, जो फिफ्थ बीसी सेंचुरी का जो पाँच दिन का इवेंट था, उसमें सबसे लास्ट इवेंट इसको माना जाता है। तो इसको याद क-, करोगे, पहला इवेंट कौन था, हॉ-, आपका फुट रेसिंग था। लास्ट इवेंट क्या था, हॉप्लिटोड्रोम्स था। हॉप्लिटोड्रोम्स जो है आप लास्ट इवेंट के नाम पे याद कर लीजिएगा। इसमें एक तरीके से आर्मर टाइप का, यानी कि जो औजार औजार पहन कर, हेलमेट पहन कर, शील्ड लगा कर, स्पीयर लेकर जो, जो दौड़ते थे, ठीक है, रेसिंग करते थे। Two and four stadium length इसका था। इतना याद नहीं रखना है, बस आपको इतना याद कर लीजिए कि जो last event of the ancient Olympic games was known as hoplitodromes. इसको याद करके आप रट जाइए, घोटा लगा लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला और आखिरी एपिन। एपिन जो है a race with chariot pulled by two mules, ये याद कर लीजिए, ये क्वेश्चन आता है और यह क्वेश्चन जो है कई बार पूछा गया है। क्वेश्चन इस तरीके से पूछा जाता है कि कौन सा गेम्स खच्चरों द्वारा खेला जाता था। खच्चरों द्वारा, यानी कि एक ही गेम, एप, एप याद कर लीजिए, एप यानी कि म्यूल्स, ठीक है, म्यूल्स, कितने म्यूल्स थे, दो। तो म्यूल्स द्वारा कौन सा गेम खेला जाता था, एपीन, याद कर लीजिए, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट गेम है फ्रेंड। और एक था, मैंने बताया नहीं आपको शायद, वो भी इंपॉर्टेंट गेम है, जो कि एक से पेंटाथलन, हाँ, जो कि पेंटाथलन बहुत इंपॉर्टेंट गेम है, पूछ सकता है। पेंटाथलन मतलब पाँच हो गया, पेंटा मतलब पाँच होता है। तो यहाँ पर पाँच गेम कौन-कौन से हैं, क्वेश्चन पूछा, पूछा है, ठीक है। और यह जो पेंटाथलन, जैसे आज का डेकाथलन, हेप्टाथलन हो गया, दो दिन का इवेंट होता है, बट ये जो पेंटाथलन गेम था, it was played only single day, एक दिन में ही ये गेम केवल खेला जाता था, ठीक है।
तो ठीक है फ्रेंड्स, जैसा मैंने बताया पेंटाथलन कितने दिनों में खेला जाता था, यहाँ पर एक दिन का ही गेम था केवल, और क्या-क्या थे क्रम में सजाने के लिए आता है, ठीक है। तो आपको क्रम में जब भी आ जाए पेंटाथलन का कि पेंटाथलन को क्रम में सजाइए, सबसे पहले कौन सा गेम होता था, दूसरा गेम क्या होता, तीसरा गेम क्या होता, चौथा गेम, पांचवा गेम। तो सबसे पहला जो गेम था फ्रेंड्स जंपिंग था, कूदने वाला, ठीक है। सबसे पहला जो गेम था जंपिंग था। अभी मैं आपको बताऊंगा याद भी कैसे करोगे आप लोग, ठीक है। तो दूसरा गेम क्या था, डिस्कस थ्रो था, डिस्कस थ्रो था। तीसरा गेम था आपका स्टेडियन था। चौथा गेम था जैवलिन था। पांचवा गेम था रेसलिंग था। तो आपको याद क्या करना है, पहला गेम जो है पहले याद कर लीजिए जंपिंग है, ठीक है, दौड़ने वाला, जंप करने वाला गेम। डब्लू, डब्लू में सबसे लास्ट लेटर आता है एबीसीडी में, तो रेसलिंग सबसे लास्ट में लगा दीजिएगा। बीच में डिस्कस थ्रो है, डिस्कस थ्रो कर लीजिएगा, फिर स्टेडियन है, फिर जेवलियन थ्रो है, ठीक है। इस तरीके से आप याद कर लीजिएगा पांचों गेम को अरेंज करने के लिए। यहाँ पर दिया हुआ है, देख लीजिए आप लोगों को। सबसे पहला जो गेम था यहाँ पर लिखा हुआ है जंपिंग, जंपिंग कहाँ गया, जंपिंग जपांग, ये है जंपिंग हो गया। दूसरा गेम जो हो गया आपका हो गया, दूसरा गेम क्या है, डिस्कस थ्रो। देखिए डिस्कस थ्रो लिखा है, डिस्कस थ्रो हो गया। तीसरा गेम जो है स्टेडियन है, चौथा जेवलिन थ्रो है, पांचवा जो लास्ट गेम है वो है रेसलिंग। इसको क्रम में सजाने के लिए हंड्रेड परसेंट आना ही आना है क्वेश्चन, याद कर लीजिएगा। यहाँ नहीं आ रहा है तो स्टेट के एग्जाम में देखने को मिलेगा या फिर आपको यूजीसी नेट में ज़रूर देखने को मिलेगा। तो आपको मैं एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि जब भी आप मेरा वीडियो देख रहे हैं तो नोट्स बनाते चलिए, बहुत आप लोगों के लिए लॉन्गर टाइम के लिए बेनिफिटेड रहेगा, ठीक है। तो एक क्वेश्चन हो गया आपका। और एक क्वेश्चन मैं अपनी तरफ से पूछ रख सकता हूँ आपको कि पेंटाथलन का, पेंटाथलन का, पेंटाथलन का आखिरी गेम कौन सा था? क्वेश्चन पूछ सकता है ऐसे भी। मान लीजिए नंबर सजाने के लिए नहीं आया, क्रम सजाने के लिए नहीं आया, तो डब्लू फॉर क्या था मैंने बताया था लास्ट में, रेसलिंग। याद हो जाएगा, होपफुली आप लोगों को याद आ जाएगा। याद हो गया हो अगर मेरा पढ़ाने का तरीका अच्छा तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, सो that इससे ना इंट्रिंसिक मोटिवेशन में मुझे मिलता है कि नहीं मुझे और अच्छा आप लोगों को प्रेजेंटेशन करना चाहिए, सो that आप लोग अगर सेलेक्ट हो, जैसे कि सीमा, डॉक्टर सीमा मैम हैं जो सेलेक्ट हुई हैं नवोदय में, उन्होंने एक कमेंट लिखा था मेरे बारे में, मुझे बहुत अच्छा लगा। Thank you Seema ma'am, यदि आप मेरा वीडियो को अच्छा से माने तो। तो इस तरीके से आप लोगों का जब कहीं सिलेक्शन हो जाएगा और मुझे पता चलेगा तो मुझे भी बहुत अंदर से इंटरनल एनर्जी मिलेगा कि हाँ मैंने कुछ आप लोगों के लिए कुछ थोड़ा सा आप लोगों के सक्सेस में कंट्रीब्यूट किया हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट है देखिए जो मैंने एक चीज़ और छोड़ दिया था बहुत इंपॉर्टेंट, यहाँ पर ये भी हो सकता है, मैं सोच रहा हूँ ना आप लोगों को थॉरली पढ़ा दूँ, not only Bihar के लिए ही, ये आप लोगों के हर जगह काम आए। ठीक है, सिनोरिसिस, देखिए सिनोरिस क्या होता है, सिनोरिस मतलब होता है एट सर्किट हिप्पोड्रोम। हिप्पोड्रोम मैंने बताया था आप लोगों को क्या होता है हिप्पोड्रोम। हिप्पोड्रोम मैंने आप लोगों को समझा दिया था पहले ही, जो ओपन एयर ट्रैक जो होता था उसे क्या बोलते थे हॉर्स रेसिंग का, open air track was known as hippodrome. तो यहाँ पर सिनोरिसिस क्या है, जो टू हॉर्स चैरियट रेस का जो एट सर्किट जो लगाते थे हिप्पोड्रोम, उसे क्या बोलते थे? यानी कि हिप्पोड्रोम को जो दो हार्स चैरियट अगर रन करते थे, रन, रनिंग करते थे और कितने सर्किट लगाते थे? एट सर्किट, एट सर्किट लगाते थे, उसे क्या बोलते थे? सिनोरिस। याद हो जाएगा होपफुली आप लोगों को याद होगा। जल्दी जल्दी आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, यहाँ इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, ठीक है। अब चलते हैं ओपनिंग में। ओपनिंग कैसे होती थी? यहाँ पर है opening of ancient Olympic games. हाँ, यहाँ पर देखिए, opening ceremony of ancient Olympic games started assembly of the competitors. देखिए, जो एंशिएंट ओलंपिक गेम्स का जो ओपनिंग होता था, जैसे कि आज है, आज क्या है, पार्टिसिपेंट्स ओपनिंग सेरेमनी में भाग लेते हैं, कोच होते हैं, उनके जो ऑफिशियल्स होते हैं, जजेस जो होते हैं, ये सब सारे लोग भाग लेते हैं। लेकिन एंशिएंट ओलंपिक में कौन-कौन भाग लेता है, ये इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहला जो, जो लोग भाग लेते थे वो कॉम्पिटिटर थे, यानी कि प्रतिस्पर्धा वाले जो लोग थे, एथलीट्स थे वो थे, उनके कोचेस थे, उनके फादर भी थे, ठीक है, यहाँ पर फादर्स भी उसमें भाग लेते थे, उनके भाई भी भाग लेते थे, जज भी भाग लेते थे और काउंसिल के जो मेंबर्स थे वो भी इसमें भाग लेते थे। तो क्वेश्चन कैसे पूछ सकता है बीपीएससी, हर एक लेवल, हर एक पहलू पे मैं आपको बताऊं कि क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है कि कौन भाग नहीं लेता था, तो उसमें मदर आ जाएगा, सिस्टर आ जाएगा। तो इस सब को अगर जहाँ भी फीमेल जेंडर दिखे आपको, वहाँ पर कट करिएगा इस स्टेटमेंट को, उस तुरंत स्टेटमेंट को कट कर दीजिएगा। बाकी उसमें फादर और ब्रदर, जो आज के लोग ओपनिंग सेरेमनी में जो पार्टिसिपेट करते हैं, वो उसमें क्या जुड़ जाएगा, जो एंशिएंट ओलंपिक में उनके फादर जुड़ जाएंगे, जो जो प्रतिस्पर्धा जो करने वाले हैं, यानी एथलीट्स के फादर और ब्रदर भी उसमें जुड़ जाएंगे, ठीक है, इसको याद कर लीजिएगा। तो क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है कि इनमें से कौन ओपनिंग सेरेमनी में भाग नहीं लेता है, तो मैंने ऑप्शन दे दिया मान लीजिए आपको कि father of participants, mother of participants, B में मदर ऑफ पार्टिसिपेंट, सी में मान लीजिए ब्रदर ऑफ पार्टिसिपेंट्स, डी में कोचेज। तो आपको पता होना चाहिए यहाँ पे फीमेल जेंडर दिख गया, यहाँ पे कट कुट कर दीजिएगा, यानी कि सी जो B will be correct option. Next है, एक और नोट मेरे तरफ से बना लीजिएगा कि एंशिएंट ओलंपिक में केवल और केवल एक ही विनर होता है, ठीक है, जो कि एक ही विनर होता था, जिसे कि बोलते क्या थे, ओलंपियोनिक बोलते थे, ठीक है, इसको याद कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। ओलंपियोनिक यहाँ पर दिया हुआ है, देख लीजिए, Olympionic in the ancient type ancient Olympic games there was only one winner. जैसे कि आज हर एक विनर होते हैं, सभी लोग विनर होते हैं, ठीक है, हर एक इवेंट के अलग-अलग विनर होते हैं, अलग-अलग गोल्ड मेडलिस्ट होते हैं, बट एंशिएंट ओलंपिक में केवल एक ही विनर होता था, that was known as Olympionic. उसको क्या बोलते थे, क्वेश्चन आ सकता था, ओलंपियोनिक। आयोनिक याद कर लीजिएगा, आइकोनिक, यानी कि कोई भी अगर महान बन जाता है या फिर कोई भी फेमस हो जाता है, इमिनेंट पर्सनालिटी आ जाता है, तो उसको आइकॉन, आइकन बोलते हैं ना, ये हमारे लिए आइकन है। तो इस तरीके से ओलंपिक, एंशिएंट ओलंपिक का कोई कौन आई, आई, आइकन था, ओलंपियोनिक बोलते थे, ठीक है। इस तरीके से आप कोरिलेट करके चीज़ों को याद कर सकते हो। और यह क्या होता था, कैसे बनता था फ्रेंड्स, ये देखिए, यह ओवरऑल चैंपियन होता था, सारे गेम्स में जो चैंपियन होता था, यानी कि नंबर ऑफ गेम में जो टॉप करता था, तो क्या होता था, उसको बोलते थे ओलंपियोनिक बोलते थे। और जब अनाउंसमेंट होता था, जैसे आज बोला जाता था कि gold medal was, gold medal winner, winner was so and so, but उस टाइम पे क्या बोला जाता था, जो ओलंपियानिक होता था उसका नाम बोला जाता था, उसके फादर का नाम बोला जाता था, उसके सिटी का नाम बोला जाता था, ठीक है। ये तीन चीज़ें जो है वहाँ पर बोली जाती थी। तो इस तरीके से क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि जब अनाउंसमेंट होता था ओलंपियोनिक का तो क्या-क्या नाम का प्रोनाउंसिएशन किया जाता था, तो आप लोगों को पता होना चाहिए फादर ऑफ कैंडिडेट यानी फादर ऑफ ओलंपियोनिक, और उसका जो जिस, जिस सिटी से वो बिलोंग करता है उस सिटी का नाम भी वहाँ पर बोला जाता था, ठीक है। होपफुली आप लोगों को याद हो गया होगा। यहाँ तक मैंने एंशिएंट ओलंपिक आपको ख़त्म कर दिया, ठीक है। अब चलते हैं फ्रेंड्स एंड मॉडर्न ओलंपिक में, ठीक है। मॉडर्न ओलंपिक में अभी चलते हैं। ये आपका एंशिएंट ओलंपिक हो गया, अब चलते हैं मॉडर्न ओलंपिक में। मॉडर्न ओलंपिक बहुत ज़्यादा नहीं है। मॉडर्न ओलंपिक में जो जो क्वेश्चन आता है मैं बता दूं। सबसे पहले तो नाम याद कर लीजिए कि इनका याद कर लीजिए, ये दिख रहे हैं ना मूछ वाले चाचा, इनका नाम याद कर लीजिए। इनका नाम है बैरन पियरे डी कुबर्टिन, इसको याद कर लीजिए, इनका नाम ज़रूर याद कर लीजिएगा, बहुत फेमस पर्सनालिटी हैं। यही एक मॉडर्न ओलंपिक के जनक माने जाते हैं, आधुनिक ओलंपिक के पितामह यही कहे जाते हैं, जिनका जो आ, किस कंट्री के से बिलोंग करते थे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। फ्रांस से बिलोंग करते थे। और इन्होंने जो है 1896 में जो है आ, पहला जो ओलंपिक एथेंस वाला जो हुआ था उसमें इन्होंने स्टार्ट कराया था, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, यहाँ पर आपको एक क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिलेगा। यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं कि इन्होंने कुबर्टी ने 1894 में जो है फाउंड किया था। क्या फाउंड किया था? आईओसी, ठीक है, ये याद कर लीजिएगा। उसमें ऑप्शन देता है, बहुत घुमा देता है ना, 1896, 1895, 1894, 1897। तो आपको याद कर लीजिए आईओसी कब फाउंड हुई थी कुबर्टिन के द्वारा, तो 1894 में, ठीक है।
इस तरीके से याद कर लीजिएगा। आप लोगों का कोई सजेशन हो फ्रेंड्स तो बता दीजिएगा। और एक चीज़ ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि यह कौन सी बुक क्या किसके किसके बारे में ओलंप आई मतलब लिखे थे, तो ओलंपिक चार्टर के बारे में लिखे थे, प्रोटोकॉल के बारे में लिखे थे, एथलीट्स के ओथ के बारे में लिखे थे, और जो सेरेमनी कैसे प्लान करना है, जो ओपनिंग सेरेमनी और क्लोज क्लोजिंग सेरेमनी होती है उसको कैसे प्लान करना है उसके बारे में इन्होंने एक राइटिंग किया था, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। देखिए यहाँ पर क्या दिया है क्वेश्चन, क्वेश्चन नहीं है, एक तरीके से पॉइंटर है, हाईलाइटर है, इतना ज़्यादा नहीं ध्यान देना। नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन भी कराऊंगा आपको, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो next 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 next, हाँ, जो पहला जो ओलंपिक हुआ था, ठीक है, जो पहला जो ओलंपिक हुआ था उसमें नंबर ऑफ कितने कंट्रीज जो है पार्टिसिपेट की थी, यहाँ पर आ सकता है। First Olympic games held in Athens में हुआ था, 1896 में हुआ था। आईओसी का मैंने बताया कब फाउंड हुआ था, 1894 में हुआ था, ठीक है। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, आईओसी का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी। तो और एथेंस में कब हुआ था ये, 1896 में हुआ था। नंबर ऑफ कैंडिडेट्स जो एथलीट्स जो पार्टिसिपेट किए थे 241 थे, और 14 कंट्रीज जो है पार्टिसिपेट की थी। और नंबर ऑफ इवेंट्स कितने थे, 43। ये घोटा मार जाइएगा, यह पेपर में छप के आएगा, देखना जरूर, ठीक है। और bpsc वाले ऐसे ही क्वेश्चन लाते हैं। Number of event 43, number of country 14, number of athlete 241। अब आपको याद कैसे करना है ये मैं बता देता हूँ आपको, ठीक है। सबसे पहले नंबर ऑफ नेशंस कितने थे, कंट्री कितनी थी, 14, ठीक है। नंबर ऑफ एथलीट कितने थे, 241। नंबर ऑफ इवेंट्स कितने थे आपके, 43। कैसे याद करना अभी देखिए, 1 4 है इधर, ठीक है, 1 के बाद क्या आता है, 2 आ गया, ठीक है। 1 4 है, इसको उल्टा पुल्टा कर दीजिए, 4 1, तो नंबर ऑफ एथलीट कितने हो गए, 241। अब देखिए 241 हो गए, तो 241 है, तो यहाँ पर देखिए 2 में 1 जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा, या छोड़िए, यहाँ पर 4 1 है, 4 1 है, तो यानी 4 1 में 2 जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा, 43। तो 43 क्या हो गया, इवेंट्स हो गया आपका। इस तरीके से आप थोड़ा सा निमोनिक बना के याद कर सकते हो। फिर से एक बार देखिए, फिर से एक बार देखिए आप लोग, छोड़ूंगा नहीं जब तक आप लोग सिलेक्शन नहीं ले लेते हैं bpsc में, ठीक है। देखिए तो यहाँ पर 1896 याद हो गया, कैसे याद करना है, नंबर ऑफ कंट्री कितनी थी, 14, नंबर ऑफ इवेंट्स कितने थे, 43, छोड़ दीजिए 43 मत याद करिए, पहले 14 number of countries 14, number of athlete 241, number of events 43। कैसे याद करना देखिए, 4 1 है, यहाँ पर उल्टा चले जाइए, 1 4 को 4 1 कर दीजिए, एक के बाद क्या आता है, 2 आता है, 2 के बाद क्या आता है, 3 आता है, या फिर इस तरीके से आप याद कर लीजिए, 41 है इधर, इसको 1 4 को उल्टा किए थे 41 आया था, ठीक है। अब 41 में 2 जोड़ दीजिए और कितना आ जाएगा, 43। नंबर ऑफ इवेंट्स कितने हो गए, 43। ये बहुत क्वेश्चन आता है, बहुत बार घुमाता है, ठीक है, इसको जरूर याद कर लीजिए आप लोग। नेक्स्ट चलते हैं फ्रेंड्स, देखिए 1900 जो पेरिस ओलंपिक हुआ था उसमें फर्स्ट टाइम जो है जो पार्टिसिपेशन हुआ था 1920 में, उसमें क्या था, फर्स्ट टाइम जो पार्टिसिपेशन हुआ था वो वीमेन पार्टिसिपेट की थी, ठीक है, फर्स्ट टाइम। और कितनी वीमेन पार्टिसिपेट की थी और कितने कब हुआ था, ये question जरूर पूछता है आपको, एग्जाम में भी पूछता है और याद कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट question है। इसको मैं दिखा देता हूँ आपको कि nine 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 nineteen hundred twenty में कौन कौन पार्टिसिपेट किया था। यहाँ पर होगा question, कहाँ गया कहाँ गया, थोड़ा सा माफ़ी चाहूँगा, थोड़ा खोजने में दिक्कत होती है क्योंकि छोटे छोटे होते हैं ना यहाँ पर। ये याद कर लीजिएगा। देखिए अभी तक जो है वीमेन का पार्टिसिपेशन नहीं था, ठीक है, लेकिन क्या था नाइन नाइनटीन हंड्रेड ट्वेंटी में सबसे पहली बार वीमेन पार्टिसिपेट की थी 1920 में, ठीक है। और 1920 में कितनी वीमेन पार्टिसिपेट की थी तो मैं आपको बता दूँ 22 जो है वीमेन जो है पार्टिसिपेट की थी नाइनटीन हंड्रेड, नाइनटीन हंड्रेड में, सॉरी 1900 में 22 वीमेन जो है सबसे पहली बार पार्टिसिपेट की थी। और 1900 कहाँ हुआ था, पेरिस में हुआ था। पेरिस मतलब फ्रांस में पहली बार हुआ था, जिसमें 22 वीमेन जो है पार्टिसिपेट की थी। ये मेरे तरफ से याद कर लीजिएगा आप लोग, बहुत इंपॉर्टेंट है। और जो फर्स्ट विंटर ओलंपिक गेम जो स्टार्ट हुआ था, फर्स्ट विंटर ओलंपिक जो जो स्टार्ट हुआ था वो कब स्टार्ट हुआ था, फर्स्ट विंटर ओलंपिक गेम्स आपको याद करना पड़ेगा 1924 में कहाँ पे हुआ था, चामो चामोनिस्क में हुआ था, यानी कि फ्रांस में ही हुआ था, ठीक है। बस इतना याद कर लीजिए, ये भी आपको मेरी तरफ से दो चीज़ें याद कर लीजिएगा, फर्स्ट विंटर ओलंपिक गेम्स और फीमेल एथलीट्स जो है कब पार्टिसिपेट की थी 1900 में, वो भी कहाँ, फ्रांस में ही, ठीक है। दो दो फैक्ट हैं, इसको आप रट जाइएगा। आप चलते हैं पैरालंपिक्स की तरफ। देखिए पैरालंपिक्स एक होता है, एक स्पेशल ओलंपिक्स होता है, इसमें दोनों में अंतर जरूर जरूर पूछता है। तो पैरालंपिक्स में क्या होता है, देखिए फ्रेंड्स, पैरालंपिक्स में क्या होता है कि एक तरीके से मेगा स्पोर्ट्स इवेंट होता है जिसमें रेंज ऑफ डिसेबिलिटीज़, डिसेबिलिटी मतलब कोई कमी है, ठीक है, डिसेबिलिटीज़ जो कि जैसा कि पैराप्लीगिया हो गया या क्वाड्रिप्लीगिया हो गया या फिर डिस्ट्रोफिया हो गया या फिर पोस्ट पोलियो सिंड्रोम हो गया, स्पाइना बाइफिडा हो गया, इस तरीके से जैसे कि इम्पेयर्ड हो जाते हैं, यानी ख़राब हो जाते हैं, जिनको मरम्मत नहीं किया जा सकता है, पैसिव रेंज ऑफ मूवमेंट हो जाता है लिम्ब का, लिम्ब मतलब आपकी उंगलियां जो हो गई, इनका जो है डिफिशियंसी हो जाता है, एम्पुटेशन जैसे कि अलग से लगा कोई चीज़ अंग जो है प्रतिअंग जो है विन्यास हो जाता है, अंग विन्यास हो जाता है, अंग भंग हो जाता है। तो इस तरीके से जो डिफरेंसेस जो क्रिएट होते हैं उनके लिए ये जो है गेम जो स्टार्ट हुआ था पैरालंपिक्स जिसे बोलते हैं। पैरा मतलब होता है, देखिए पैरालंपिक्स मतलब ये दो वर्ड से बना है, पैरा प्लस ओलंपिक्स, ठीक है। पैरा मतलब होता है कि पैरेलल, पैरेलल किसकी, ओलंपिक के पैरेलल चलेगा। पैरा, पैरा मतलब होता है एक तरीके बिसाइड, बिसाइड मतलब साथ साथ, अलॉन्ग साइड या फिर पैरेलल, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ है ना, देख सकते हो आप लोग, पैरेलल टू द ओलंपिक. जब भी ओलंपिक होगा उसके साथ ही साथ, उसके साथ ही साथ यानी कि बिसाइड या फिर अलॉन्ग साइड, इसके साथ ही साथ या पैरेलल ही चलेगा। क्या कौन सा गेम चलेगा, पैरालंपिक्स चलेगा।
ठीक है, ये पैरालंपिक्स चलेगा। पैरालंपिक्स कब शुरू हुआ था? समर पैरालंपिक्स सबसे पहला जो स्टार्ट हुआ था वो हुआ था, कब हुआ था? 1988 में, ठीक है, याद हो जाएगा आप लोगों को। ठीक है फ्रेंड्स, नाइनटीन 1988 में कहाँ पे हुआ था? सियोल में, साउथ कोरिया में हुआ था, इतना याद कर लीजिए। और तो और इंटरनेशनल जो पैरालंपिक कमेटी जो बनी थी ये 1988 में हुआ था, लेकिन आईपीसी जो हुआ था, आईपीसी कब बना था? इंटरनेशनल पैरालंपिक कमेटी वो बना था 1989 में, एक साल बाद बना था, आफ्टर सियोल जो गेम जो हुआ था पैरालंपिक का उसके बाद बना था 1989 में। कब हुआ था? 22 सितंबर, ठीक है, 22 सितंबर 1989। आपको याद करना पड़ेगा, इसको घोटा मार लीजिएगा, कभी-कभी क्वेश्चन जो है यहाँ से फैक्चुअल बेस में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और इसका जो, जो ऑफिस है वो कहाँ पे है? बोन में है, यानी कि जर्मनी में है, ठीक है, जो हेडक्वार्टर बोला जाता है पैरालंपिक का। क्लियर हो जाएगा, इतना याद हो जाएगा। इसका जो एक तरीके से पूछा जाता है विजन पूछा जाता है। विजन क्या है आईपीसी का? इंटरनेशनल पैरालंपिक कमेटी का, to enable para athlete to achieve sporting excellency and inspire and excite the world, यानी कि खेल उत्कृष्टता हासिल करने और दुनिया को प्रेरित करने तथा पैरा एथलीटों को सक्षम करना इनका मेन मोटो है, इनका विजन है, एक तरीके से विचार है, दृष्टि है, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन एक पूछा था अभी, शायद वो आप लोगों ने बिहार स्टेट दिया होगा तो आप लोगों को याद होगा, तो एक क्वेश्चन पूछा था कि पैरालंपिक्स गेम में कितने इवेंट्स होते हैं, सॉरी इवेंट्स मैं कह रहा हूँ कितने स्पोर्ट्स होते हैं, तो उसका ऑप्शन था 21, 22, 23, 20। तो बहुत सारे लोगों ने 22 लगा दिया था, ठीक है, बट 22 नहीं है फ्रेंड्स, 21 है, ठीक है, तो 21 है, यहाँ लिखा हुआ है एनसीईआरटी में। अब, अब क्या करना है, अगर आप कोई भी क्वेश्चन जो है, अगर मॉडर्न अगर ओलंपिक की बात कर लें तो पैरालंपिक की बात कर लें, तो पैरालंपिक में अगर मान लीजिए 24 हो गया, ठीक है, तो 24 आपको एनसीईआरटी नहीं मानेगा, bpsc नहीं मानेगा, या फिर कोई भी आ, जो भी एग्जाम कंडक्टिंग एजेंसी होगा वो नहीं मानेगा। क्यों? क्योंकि उसको तो प्रूफ चाहिए। प्रूफ जब भी क्वेश्चन ऑब्जेक्शन करोगे तो आपको प्रूफ दिखाना पड़ेगा, तो प्रूफ आपको एनसीईआरटी ही एक तरीके से आ, सोर्स है जो कि आपको एक ऑथेंटिक सोर्स माना जाएगा, वही आप दिखा सकते हो। तो यहाँ पर लिस्ट, लिस्ट ऑफ पैरालंपिक्स देखा जाएगा पैरालंपिक टोक्यो गेम्स का 2020 में, तो यहाँ पर आप देख सकते हो 21 गेम्स थे टोटल, ठीक है। और यही 21 गेम्स अगर आता है तो 21 ही लगाएंगे आप, ठीक है। तो होपफुली आप लोगों को समझ में आ गया होगा मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। जो एनसीईआरटी बुक में दिया है, as per NCERT book there are 21 games which is played in the Paralympic games, ठीक है। और तो और एक डीफ के लिए भी था, ठीक है, ये डीफ के लिए था, सबसे पहले बनाया गया था 1888 में, जो कि बर्लिन में बनाया गया था, डीफ एंड डम्ब यानी कि गूंगा और बहरा जो होते हैं उनको लिए बनाया गया था एक स्पोर्ट्स क्लब फॉर डीफ, जो कि पैरालंपिक नहीं हुआ था उसके पहले ही एक, एक क्लब बन गया था यहाँ पर, ठीक है। इतना ज़्यादा नहीं याद है बट आप लोग एक तरीके से याद कर लेंगे, एक बार सुने रहेंगे तो मान लीजिए क्वेश्चन अगर कभी आ जाता है तो आप लोग वहाँ पर ब्लैंक नहीं होंगे। देखिए 1948 में लंदन पैरालंपिक हुआ था, ठीक है। उसमें क्या हुआ था, गटमैन ने, गटमैन आपने सुना होगा, गटमैन कौन थे, ये क्या थे, grandfather of the gymnastic थे, ठीक है, तो फाउंडर ऑफ द जिम्नास्टिक थे। तो इनका क्या था, गटमैन ने क्या किया था, इन्होंने व्हील चेयर का जो रेसिंग होता है इन्होंने शामिल किया था। बस एक वन लाइनर याद कर लीजिएगा, ठीक है। और कब कब स्टार्ट किया था इन्होंने, 1948 पैरालंपिक जो गेम हुआ था, लंदन ओलंपिक गेम हुआ था, उसमें इन्होंने व्हील चेयर का स्टार्ट किया था, ठीक है। और इनका लोगों के, सॉरी, अब हम आ गए, पैरालंपिक ख़त्म हो गया, ठीक है, पैरालंपिक ख़त्म हो गया। और अब चलते हैं, हाँ इसमें एक और याद कर लीजिए, देखिए जैसा मैंने विंटर पैरालंपिक बताया था कि कब से स्टार्ट हुआ था, eighteen hundred eighty eight nine sorry nineteen hundred eighty eight से स्टार्ट हुआ था पैरालंपिक, यानी कि समर 1988। बट इनका जो विंटर जो पैरालंपिक स्टार्ट हुआ था, सॉरी मैंने गलत बताया, विंटर वाला 1988 में हुआ था और समर वाला जो हुआ था वो 1960 में हुआ था, ठीक है, रोम से स्टार्ट हुआ है समर वाला। इतना याद रखेंगे आप लोग, ठीक है। बस इसके बाद चलते हैं हम जल्दी जल्दी स्पेशल ओलंपिक। देखिए एक डिफरेंस आता है, कभी-कभी डिफिनीशन दे देता है कि जो लिम्स हैं उसमें डिसेबिलिटी हो जाता है या फिर एम्पुटेशन होता है जिसमें डिसेबिलिटी होता है, तो उनके लिए एक स्पेशल गेम खेला जाता है, तो उस गेम को क्या बोलते हैं ओलंपिक लेवल पे, तो उसमें ऑप्शन दे देगा स्पेशल ओलंपिक्स, पैरालंपिक्स या नॉर्मल ओलंपिक्स, मून ओलंपिक्स, कुछ भी दे सकता है। तो देखिए जो डिसेबिलिटी इन लिम्स है, आपके हाथों पैरों में डिसेबिलिटी हो गया, इस तरीके से जो डिसेबिलिटी होती है ना उसको बोलते हैं पैरालंपिक्स। स्पेशल ओलंपिक मतलब होता है जैसे कि तारे ज़मीं पे आपने देखा होगा, जो दर्शील जरदारी ने जरदारी ने एक वहाँ पर डिसलेक्सिया वाला फार्मूला था, इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी जो कि रीडिंग डिसेबिलिटी था, कि ए जो बी को इस तरीके से डी लिखता था, ठीक है, इस तरीके से जो डिसेबिलिटी इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी थी, उस तरीके के जो लोग होते हैं इंटेलेक्चुअल कॉग्निटिव डिसेबिलिटी वाले, उनको जो इस इंक्लूजन किया गया था उसमें स्पेशल ओलंपिक्स बोलते हैं, ठीक है, उस जो गेम को बोलते हैं स्पेशल ओलंपिक गेम्स बोलते हैं, ठीक है। इस तरीके से आपको याद करना पड़ेगा फ्रेंड्स स्पेशल ओलंपिक गेम्स के बारे में। होपफुली आप लोग समझ में आ गया होगा आप लोगों को। और इसका जो स्टार्ट जो किया था इन्होंने, सबसे पहले जो स्टार्ट किया था इन्होंने, इनका जो फाउंडर हैं वो हैं जोसेफ पी कैनेडी। इस याद कर लीजिएगा जोसेफ पी कैनेडी। एक कैनेडी क्लब मूवी भी है, बहुत देखा होगा आपने, जो कि साउथ इंडियन मूवी है, बहुत अच्छा लगा था, और उन्हीं के नाम पे ऐसा स्पेशल ओलंपिक्स आप उसको रिलेट करके याद कर सकते हो, जोसेफ पी कैनेडी। इनका जो लोगो कैसे याद करोगे, लोगो देखिए यहाँ पर दिया हुआ है, पी कैनेडी यहाँ नाम दे दिया है। लोगो देखिए जॉय एंड हैप्पीनेस, ठीक है, इसको याद कर लीजिएगा आप लोग, बहुत छोटी सी जानकारी है। अब चलते हैं, फर्स्ट स्पेशल ओलंपिक कब हुआ था? फर्स्ट स्पेशल ओलंपिक कब हुआ था? 1968 में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? शिकागो में हुआ था, ठीक है। और पैरालंपिक कब हुआ था, इसी पे याद कर लीजिए, 1988 में हुआ था, ठीक है। ये क्या हुआ था? विंटर ओलंपिक्स हुआ था, ये स्पेशल ओलंपिक हुआ था, ठीक है। अब क्वेश्चन क्या पूछ सकता है, स्पेशल ओलंपिक गेम्स में कितने साल के बच्चों से स्टार्ट होता है जो पार्टिसिपेशन स्टार्ट हुआ था? स्पेशल ओलंपिक का जो है एट्थ ईयर्स ऑनवर्ड्स जो भी डिसेबिलिटी होगी, जिस भी बच्चे में होगी, they can participate in the Special Olympics event, ठीक है फ्रेंड्स। और फर्स्ट जो स्पेशल विंटर ओलंपिक गेम जो स्टार्ट हुआ था वो हुआ था 1977। समर स्पेशल ओलंपिक 1968 में हुआ था, लगभग 9 साल बाद हुआ था, ठीक है। और ये आईओसी से रिकॉग्निशन इसको मिला हुआ है। तो अब देख लीजिए यहाँ पर आप लोगों को डिसाइड करना है, जान दे दो फ्रेंड्स या जाने दो। अब आपको डिसाइड करना है कि जान दे देना है इस एग्जाम के लिए, जान दे देना मतलब फांसी पर नहीं लटक जाना है, सुसाइड नहीं कर देना है। आपको क्या करना है, पूरी कड़ी मेहनत के साथ, सच्ची ईमानदारी के साथ आपको पूरी जी जान के साथ लग जाना है, या फिर जाने दो यार, अगला फिर से एग्जाम होगा, इस bpsc कंडक्ट करेगी, स्टेट दूंगा, स्टेट दूंगा, एच टेट दूंगा, पी टेट दूंगा, ये सब सारे टेट टेट देते रहो और जाने दो। बट मेरे हिसाब से आप लोगों को जान दे देना है इस एग्ज़ाम में, जाने नहीं देना है, ठीक है। अब चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ, और क्या है क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन जल्दी जल्दी करिए। एंशिएंट ओलंपिक गेम्स कब स्टार्ट हुआ था, मैंने बताया था आपको 776 बीसीई में। नेक्स्ट है the idea of reviving of Olympic Games came from, किसके दिमाग में आया था ओलंपिक गेम्स को शुरू करने का, तो Pierre Baron P Pierre de Coubertin, याद कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है International Paralympic Committee was formed in, मैंने बताया था ना इंटरनेशनल पैरालंपिक आईपीसी कब हुआ था फॉर्म, पैरालंपिक गेम कब स्टार्ट हुआ था 1988 में। पैरालंपिक कमेटी कब बनी थी एटीन नाइनटीन हंड्रेड एटी नाइन में, ठीक है, याद हो जाएगा। First special winter Olympic games, winter Olympic games कब स्टार्ट हुआ था, मैंने बताया था 1968 में हुआ था, समर हुआ था, जबकि 9 साल बाद अगर देखें तो special winter Olympic games start हुआ था। तो इस तरीके से आप इसको याद कर लीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। ओके, नेक्स्ट चलते हैं अब आगे, ओलंपिक क्रीड। देखिए इसमें ज़्यादा बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है ओलंपिक क्रीड में। और अगर बात कर लें इसके इवेंट्स के, हाँ सिंबल बहुत पूछता है सिंबल, देखिए मैं आप लोगों को याद करा दूंगा। जो सिंबल है देखिए फाइव जो कलर और कंट वो रिंग्स होते हैं, फाइव रिंग्स होते हैं, ये हमारे हर एक कॉन्टिनेंट्स को रिप्रेजेंट करते हैं। तो फाइव रिंग्स क्या है? तीन ऊपर रिंग्स होगा और दो नीचे रिंग होगा। तो इनका कोडिंग याद कर लो, B Y B G R, ठीक है। तो पहला, तीसरा और पांचवा, ये ऊपर वाले रिंग हो गए। नीचे वाले जो हैं दूसरा और चौथा, हर एक अल्टरनेट वाला जो होगा वो नीचे वाला रिंग होगा, ठीक है। तो बी क्या है? ब्लू। ब्लू हो गया किसके लिए हो गया? ब्लू अमेरिका के लिए। ऊपर वाला यानी कि ब्लैक, ब्लैक क्या होते हैं? अफ्रीकन जो होते हैं, नेल्सन मंडेला ने जो कि एक अभियान भी शुरू किया गया था, किया था इन्होंने डिस्क्रिमिनेशन की वजह से। तो ब्लैक पीपल यानी कि अफ्रीका याद कर लीजिए। ऊपर का एक बच्चा क्या? रेड, रेड क्या है? एशिया की है। येलो, आज मैच भी है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का वर्ल्ड कप है, येलो येलो जर्सी में आपको दिखेंगे भी ये। तो इस तरीके से याद कर लीजिए। ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया तो कभी भूलोगे ही नहीं, क्योंकि आज वर्ल्ड, आज वर्ल्ड कप भी है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का, 240 रन इन्होंने बनाना है, ठीक है। और लास्ट बच गया ग्रीन, ग्रीन मतलब यूरोप, ठीक है। होपफुली याद हो जाएगा आपको। निमोनिक याद कर लीजिए, B Y B G R. B पहले ब्लू होगा, बाद में ब्लैक होगा। बी क्या होगा? अमेरिका होगा, ब्लैक होगा, अफ्रीका होगा, रेड क्या होगा आपका? रेड हो जाएगा एशिया, और यहाँ पर वाई ऑस्ट्रेलिया, ग्रीन यूरोप। इस तरीके से आप याद कर लीजिएगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कभी-कभी पूछता है और यूजीसी नेट में क्वेश्चन पूछा भी है, ठीक है। ओलंपिक फ्लैग, देखिए फ्लैग कब हुआ था फ्रेंड्स और कौन बनाया था? Created by Baron P Pierre de Coubertin 1913 में बनाया था इन्होंने। रिलीज कब किया? 1914 में। बट रिलीज बनाया कब था, रिलीज कब किया था, और एक क्वेश्चन इसमें आता है, रिलीज कब किया था, बनाया कब था और फर्स्ट ओलंपिक में फहराया कब गया था। तो ठीक है, तो इस तरीके से आपको याद करना है। तो ओलंपिक जो फ्लैग था फ्रेंड्स, ओलंपिक जो फ्लैग अगर देखें क्रिएट कब किया गया था, तो 1913 में। एक साल बाद इसको रिलीज़ कर दिया गया कि भैया इसको अप, अप, अपना लो, अपना लिया गया, यानी कि 1914 में अपनाया गया था कि अब अगली बार जब भी ओलंपिक होगा उसमें हम क्या करेंगे, हॉइस्ट कराएँगे, फहराएँगे। तो कब फहराया गया था? 1913, 1914 के बाद चार साल बाद होगा ओलंपिक। तो कब हुआ था? 18 में नहीं होगा क्योंकि वर्ल्ड, वर्ल्ड वार वन था। तो 1920 में जब हुआ था, कहाँ पे हुआ था? एंटवर्प बेल्जियम में हुआ था, तभी फहराया गया था। और स्टेट का यही क्वेश्चन था। और जो एग्ज़ाम में यानी कि आपको मैंने पहले ही बताया था, एनसीईआरटी से सारे क्वेश्चन आए थे और एनसीईआरटी में आपको यहाँ पर पढ़ा भी रहा हूँ। तो the flag was hoisted for the first time 1920 Antwerp Belgium. Hopefully आप लोगों को याद हो गया होगा, ठीक है। ये हो गया ओलंपिक फ्लैग। ओलंपिक मोटो देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, सी एफ करके याद कर लीजिए। सी एफ कैफ, मोहम्मद कैफ को याद कर लीजिए। C stand for C T S, A stand for L T S, F stand for four T S.
ए क्या होता है? देखिए आपको कुछ नहीं याद करना है। ए मतलब अल्टीएस, अल्टीएस मतलब होता है एल्टीट्यूड, एल्टीट्यूड मतलब हाइट, हाइट मतलब हायर, बीच वाला याद हो गया आपका। अब देखिए C T S faster, fortius, fort, furious forties याद है आपको? चलिए छोड़िए, पवन वन में नहीं जाएंगे, जियोग्राफी में नहीं जाएंगे। फोर्टी एस मतलब स्ट्रॉन्गर याद कर लीजिए, ठीक है। फोर्टी एस मतलब स्ट्रॉन्गर, सी टी एस मतलब फास्टर। इस क्वेश्चन को पूछता है, कभी कभी मैचिंग के लिए भी आ जाता है। यहाँ पर लिख देगा सी टी एस, अल्टीएस और फोर्टी एस, यहाँ पर लिख दिया हायर, स्ट्रॉन्गर और यहाँ पे फास्टर। इसमें मैच करने के लिए आएगा ए बी सी से मैच करो, ठीक है। तो ये हो गया फ्रेंड्स। और जो मोटो था ना, ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर देख लीजिए, इनके फ्रेंड थे, मोटो जो दिया था इन्होंने, इनका मोटो जो दिया गया था हेनरी डिडान ने दिया था सबसे पहले, और इन्होंने चुरा लिया, बारो कर लिया, उधार ले लिया, भैया ये मोटो जो है मुझे दे दो, मैं ओलंपिक में इसको इंक्लूड कर दूंगा। तो क्या किया था इन्होंने, पियरे डी कुबर्टिन ने कि हेनरी डिडन से ले लिया और 1924 में इसको मोटो को बना दिया, ठीक है। मोटो को फर्स्ट टाइम अनाउंस कर दिया 1924 में। तो ये कब हुआ था? पेरिस में हुआ था, फ्रांस में, ठीक है। नेक्स्ट है friends Olympic anthem. Olympic anthem क्या है? ओलंपिक एंथम जो है हाइम है, हाइम मतलब कोई गाना वाना जो होता है इस तरीके से। कौन कंपोज किया था question पूछ सकता है, तो आपको याद कर लीजिए स्पीरो समारा ने, ठीक है, स्पीरो समारा ने, स्पीरो समारा ने इसको कंपोज किया था। question पूछा जा सकता है कि जो ओलंपिक एंथम होता है ये कब कब होता है? जब ओलंपिक फ्लैग रेज होता है ओपनिंग सेरेमनी में, सेरेमनी में इसको गाया जाता है, ठीक है। Olympic anthem which was composed by Spiro Samara, यहाँ पर स्पायरो समारा का नाम याद कर लीजिएगा, ठीक है। और यह केवल और केवल कब होता है? ये ओपनिंग सेरेमनी में ही गाया जाता है। कभी कभी क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है, it was played during the closing ceremony. नहीं भैया नहीं, इसको कट करो, क्लोजिंग सेरेमनी में नहीं, केवल ओपनिंग सेरेमनी में ओलंपिक एंथम गाया जाता है। तो इस तरीके से याद कर लीजिए। क्या है भैया ये ओलंपिक एंथम में पहला वर्ड, दो तीन वर्ड याद कर लीजिए। Immortal spirit of antiquity, antiquity दारू नहीं है <laughs> आप लोग एंटिक्विटी वाइन में मत चले जाइएगा, बस इतना याद कर लीजिए। इसका शुरुआत जो है immortal spirit of antiquity, immortal मतलब अमरशील, जो मरता नहीं है कभी, स्पिरिट आत्मा इनकी मरती नहीं है, ठीक है। इस तरीके से याद कर लीजिए, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट एक आध दो वर्ड याद रहेगा तो अच्छा रहेगा। ओलंपिक टॉर्च की अगर बात कर लें, ओलंपिक टॉर्च सबसे पहले 1928 में स्टार्ट हुआ था, कहाँ पे? एम्स्टर्डम नीदरलैंड में, ठीक है। अब देखिए ये तीन चीज़ें जरूर पूछी जाती हैं। सबसे पहले फ्लैग पूछा जाता है, फिर उसके बाद पूछा जाता है आपका फ्लैग के बाद मोटो, मोटो के बाद पूछा जाता है टॉर्च। देखिए लेटर अगर बात कर ले, ये letter A B C D E F, F पहले आया, एम बाद में आया, फिर सबसे लास्ट में टी आता है ना। तो कब फ्लैग हुआ था, कब मोटो हुआ था, कब कब आपका? टी मतलब टॉर्च, टॉर्च लव जो है, लव जो टॉर्च दिखाते हैं ना, जो आ, मस, मसाल होता है, उसकी बात कर रहा हूँ। Olympic torch, Olympic flag, Olympic motto. Olympic flag की अगर बात कर लें, ओलंपिक फ्लैग जो है सबसे पहले जो हॉइस्ट का कब हुआ था? 1920 में। चार साल बाद जोड़ दीजिए 1924, फिर चार साल बाद जोड़ दीजिए 1928। भैया ऐसे कोई नहीं पढ़ाएगा अब आपको। एफ एम टी याद कर लीजिए, एफ मतलब फ्लैग, एम मतलब आपको मोटो, टी मतलब टॉर्च। 1920, 24, 28, ये याद हो जाएगा। होपफुली आप लोगों को समझ में आ गया होगा। फिर से देखिए, एफ एम टी याद कर लीजिए, फिर से देखिए एफ एम टी याद करिए, F M T, F M T, F M T, F M T. F मतलब फ्लैग, एम मतलब मोटो, टी मतलब टॉर्च। तो सबसे पहले कब फ्लैग हॉइस्ट हुआ था? 1920 में। कहाँ पे हुआ था? एंटवर्प, बेल्जियम में। यह एम मतलब मोटो, मोटो कब हुआ था? चार साल जोड़ दीजिए, 1924। मोटो कब आया था? मोटो, मोटो आया था कब? ये चार साल बाद हुआ था 1924 में, ठीक है। और इसका क्या है? टॉर्च। टॉर्च कब हुआ था? मैंने बताया था 1928 में हुआ था, एम्स्टर्डम नीदरलैंड में। एंटवर्प और एम्स्टर्डम बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए एंट, एंटवर्प बेल्जियम में है, एम्स्टर्डम नीदरलैंड में है। तो इस तरीके से आप मोटो और, और 1924 कहाँ हुआ था? फ्रा, फ्रांस में हुआ था, ठीक है। बेल्जियम, फ्रांस और नीदरलैंड, ठीक है। 1920, 1924, 1928। होपफुली आप लोगों को याद हो गया होगा। तीनों लगातार एक एक बार इंट्रोड्यूस हुए हैं। इंट्रोड्यूस कब कब हुए हैं? 1920, 24, 28। सबसे पहले लेटर आता है एफ, एफ मतलब फ्लैग, एम मतलब मोटो, टी मतलब टॉर्च, ठीक है फ्रेंड्स। अब टॉर्च की तरफ चलते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा है 1921 एम्स्टर्डम नीदरलैंड, ठीक है। वीडियो लग रहा है काफ़ी बड़ा हो गया फ्रेंड्स, बहुत बड़ा हो गया, एक घंटा से ऊपर जा रहा है, ठीक है। आप लोग 1.5 की स्पीड से देख सकते हो, ठीक है। और ये टेंपल ऑफ हीरा, ये question पूछ सकता है। यह जो ओलंपिक टॉर्च जो स्टार्ट होता है कहाँ से होता है? टेंपल ऑफ हीरा, हीरा नाम है, वो हीरा वाली मूवी नहीं है, जो हीरा लाल वाली मूवी नहीं है जिसकी वाइफ जो है आईएएस बन जाती है। हीरा एक जगह का नाम है, मतलब टेंपल है जो कि ओलंपिया में है। और एक तरीके से क्या होता है, इसकी जो लौ को जो जलाया जाता है वह सूर्य की किरण से जलाया जाता है, बशर्ते कि इनका जो मिरर होता है, मिरर जो होता है, तो ये जो ही, ये जो लौ जो जलाया जाता है फ्रेंड्स, एक मैग्नीफाइंग ग्लास होता है, मिरर होता है, और सूर्य के सामने इसको जलाया जाता है, रख के उसके इग्नाइट करके फ्लैम को जला दिया जाता है। आपको याद करना है फ्रेंड्स, ये जो फ्लैम है ना, ये फ्लेम जो एथलीट जो पास होते हैं, यानी कि एक एक जगह से दूसरे जगह जब जाता है ना, तो केवल फ्लेम ही जाता है, वो नहीं जाता है पूरे मसाल एक जगह जला के दूसरे जगह तीसरे जगह नहीं जाती है, केवल फ्लेम जो है ये केवल पास पास डाउन होते हैं। तो क्वेश्चन स्टेटमेंट में ये भी पूछ सकता है कि फ्लेम जो है केवल फ्लेम नहीं, टॉर्च जो है एक जगह से एक प्लेस से दूसरे जगह प्लेस पे मूव करते जाता है ओलंपिक टॉर्च नहीं, ये केवल फ्लेम जो है यहाँ अरे क्या हो गया, एक सेकंड होल्ड करिएगा प्लीज़। तो फ्रेंड्स जो मैंने बताया आपको कि जो ओलंपिक फ्लेम जो था वह केवल टॉर्च से पास किया जाता है, ठीक है। तो इसमें क्वेश्चन कैसे पूछ सकता है कि ओलंपिक टॉर्च को एथलीट्स के द्वारा पास किया जाता है, तो उसमें आपको कट कर देना है ऑप्शन। तो यानी कि नहीं, ये भैया ये केवल ओलंपिक फ्लेम जो है एक टॉर्च बियरर से दूसरे टॉर्च बियरर के पास जो है जाता है, ट्रांसफ़र होता है, न कि ओलंपिक पूरा टॉर्च ही चला जाता है, ऐसा नहीं है। और यह ज़रूरी है कि हर एक जो रनर होगा वह अपना अपना टॉर्च जो है लेके रखेगा। तो जो फर्स्ट रिले हुआ था वह 1936 से स्टार्ट हुआ था, ठीक है। इसको याद कर लीजिए, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट इसको याद कर लेंगे तो एक तरीके से एडिशन हो जाएगा आपके नॉलेज में, एड ऑन हो जाएगा। तो एक कॉन्सेप्ट था release of release of doves का, ठीक है। डब्स मतलब बत्तख, बत्तख वाइट कलर का होता है, एक तरीके से सिंबल होता है पीस का। तो ये पीस का जो सिंबल होता है कब से स्टार्ट हुआ था, 1988 से सियोल ओलंपिक में स्टार्ट हुआ था, ठीक है। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। एथलीट्स ओथ का इंपॉर्टेंट है, एथलीट्स ओथ कैसे लेते हैं फ्रेंड्स। एथलीट्स ओथ जो फर्स्ट टाइम जो स्टार्ट हुआ था 1920 में हुआ था, एंटवर्प बेल्जियम में, जो कि मैंने बताया था आपको, फ्लैग वाला मूवमेंट बताया था ना कि फ्लैग जो है सबसे पहले हॉइस्ट कब हुआ था 1920 में। इसी के साथ साथ ओथ भी याद कर लीजिए, फोर्थ फोर्थ फो या फो याद कर लीजिए, फो यानी कि एफ ओ। तो फ्लैग और ओथ जो है साथ ही साथ स्टार्ट हुआ था, ठीक है। ऑफिशियल ओथ जो है स्टार्ट जो हुआ था 1972 में हुआ था। और तो और एक, एक चीज़ और याद कर लीजिए कि जो कोच भी ओथ लेते हैं, तो कोच को पहले ओथ लेने की नहीं परमिशन थी, लेकिन यह जो कोच जो ओथ लेते थे वह 2010 से स्टार्ट हुआ है, ठीक है। 2010 से स्टार्ट हुआ है, इसको ऐड कर दिया कि यार भैया अब कोच भी एथलीट के साथ, ऐसा नहीं है कि केवल एथलीट ही जो है आ, माल प्रैक्टिस करते हैं, कोच का भी उसमें उतना ही योगदान होता है जितना कि एथलीट्स का होता है। तो इसलिए जो है 2010 से जो है कोच को भी एक तरीके से अनिवार्य कर दिया गया कि ओथ लेंगे, ठीक है। और तो और ये जो ओथ लिया जाता है ना, वो जिस कंट्री का होस्टिंग जो कंट्री होती है, जिस कंट्री जैसे कि जहाँ पे ऑर्गेनाइज होता है आई ओलंपिक गेम्स उस कंट्री की लैंग्वेज में होता है, जो ऑफिशियल लैंग्वेज होता है उस कंट्री की ऑफिशियल लैंग्वेज में ओथ जो है स्टार्ट होता है, ठीक है। इसको बस याद कर लीजिए, ऐड ऑन कर लीजिएगा। अब चलते हैं ओलंपिक अवार्ड की तरफ। अवार्ड देखिए गोल्ड होता है, सिल्वर होता है, ब्रॉन्ज होता है। अवार्ड में गोल्ड का जो इंपॉर्टेंट पूछता पूछता है क्वेश्चन, देखिए गोल्ड का, गोल्ड का पूछेगा कि गोल्ड जो है कितना उसका थिकनेस होता है। तो यहाँ पर आपको बता दूँ थ्री एम एम थिकनेस होता है, डायमीटर जो होता है सिक्सटी एम एम होता है। इसको याद कर लीजिए, you ji C net में question पूछा था, लखनऊ का जब मैंने पी एच डी एंट्रेंस दिया था वहाँ पे भी ये question मुझे देखने को मिला था। और तो और यह question जो है हर जगह देखने, डी ट्रिपल एस बी में देखने को भी मिला है, ठीक है। तो ये जो है इसका मिनिमम थिकनेस है थ्री एम एम है, डायमीटर याद कर लीजिए, डायमीटर ही पूछता है सिक्सटी एम एम, और sixty M M diameter six याद कर लीजिए, सिक्स ग्राम केवल गोल्ड होता है उसमें। बाकी और केवल जो गोल्ड में होगा वो सिल्वर होगा, 92.5% जो होगा सिल्वर होगा गोल्ड मेडल में, ठीक है। सिल्वर मेडल में जो होगा 92.5 सिल्वर ही होगा केवल, जो कि गोल्ड मेडल में भी सिल्वर है, ठीक है। अब ब्रोंज।